यह थोड़ा सीट बिड़ है इतना उपर उच्चा कर दे है इसको उच्चा मत करो इसको दिये फुशें दे दे खुशें दे नाक किते है दूं नासान सुनना रेखिदा करना एदरी बनाएजैं यह बनाईजैं बनाएजैं अधरी बनाएज ते कर अधेड़ वात फास्स जएक शेल स्पर इसलोर वे जाग पिछे ज चलिए थोडिगा इच्शों आख बुसे भी आप तो पीछेवग्भी सालई चल्व आन कहला है बने सबस्सक्राइब इसके और यह तो भी आदिखनें विश्म को फूबंट्राइब इसके कर दो इसके कव फूब वह इंद निम्हें लेगांग तो बहुत अच्छा ही गाना तो है यह लेकि उसके यह गाना चालो पूम्ला यह लिख दूर टाया था जा चूरो हूए ने सुफी सुफी सूंग है मेरा जैसे कि नमादम शुप लगसा सब्स पार शूंग भी था और भहुत WNY इबाधत वाला सुफी सॉंग तो जिसमें लोग जुमते भी आंद आफ गाते भी हैं अगास वहसा एग सवंग हजमारा अब आप सुन सकते हैं लेकिन जब मैंने और यह और गाना निकाला तो देन लोग कल्ब में वी सुनने लगे और इंज्वाइए करने लगे इस्पेशली जो जंक्स्टन है तो वैसे जो यह मेरा नया गाना है वह अली-अली यह मेरा सेकंड सुफी सौंग है और जब मैं अभी दुबई में गया था लास्ट इयर तो कम से कम सेवंटी थौजन वहाँ पे क्राउड था ग्लोबल विलेज में और मेरा फिर अभी पंदरा तारीकों भी ग्लोबल विलेज में शो है तो जब इतना क्राउड मैंने देखा था ऑंदा स्पार्ट मैंने यह गाना वहीं कंपोस करा अली-अली और बहुत अश्या उसका रिस्पॉंस था देन उसके बाद मैंने वापस मैं इंडिया में आया ह छिए यह आप उद्यांतर है यह ओद रिधर झांदर यहाप उद्र चलता है तो जब भी जितने गाने हम पे कंपोस होते हैं जाला तरो रोमेंटिक बन जाते हैं है जैसे राम बड़ आच्छा गाना था यह जितने भी गाने आदो जिसके अंदर अल्ला का नाम आता है तो वो थोड़ा सा रूमैंस या रूमैंटिक में जल जाता है तो मैंने यह जो गाना बनाया अली यह फिर प्योर सूफी सौंग है जिसके अदर आपको कोई भी ऐसा नहीं नो गल्स, नो कार्स, नो स्टाइल या एक रूमैंटिक में नी बनाया पूरा इबादत की तरह इसका वीडियो बनाया और आप जितने भी मेरे फैंस देख रहे हैं अगर आप यूट्यूब पर जाएंगे जाएंगे अभी गाना लॉंच भी हो गया आजी अभी चार बजी हम और बड़े लेवल पर प्रमोट करो शूट करो और यह बहुत अच्छा सौंग है और लोगों को अच्छा लेगा तो पिछले पांस साल से मैं का उनके साथ उनके बद्दे में मैं हमेशा बद्दे सेलिबिट करता हूं अगर आपको याद होगा लास्ट लियर वहां पे पर सेलिटन को एक लॉकट गिफ्ट किया था तो वही बाला के बद्दे के अभी बद्दे में जब ही मैंने गाना परफॉर्म कर रहा था एंड एकोन वहां पे स्पेशल गैस थे एंड ही स्पेशली केम ऑन स्टेज उन्होंने माइक लिया और वो सीधा अली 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 मैं फैंस जो इतना सपोर्ट करने गाने को और पूरे वर्ल्ड से मुझे मेसेज़ आ रहे हैं और पंदना तारीकों अगेर मैं बहुत बड़ा शो करने जा रहा हूं दुबई में आम शोर कि महां भी 52-70,000 क्राउड होगा बिकाज ये दुबई में तो पूरा अर्मी ये ग सब्सक्राइन काने का रहा होता है वी कि अचलते हुं देन मनमों सिंग जी उस वक्त कॉंगर्स से जीते थे तब गाना सिंग इसकी चल लेकिन गाना हम ने बनाया था सिंग इसकी फॉर मेरी कम्यूनिटी के लिए लेकिन जब हम राजस्तान में गए तो जो वहां के सिंग है उन्होंने भी गाना उस गाने पर डांस करना शुरू कर देन सम्तिंग सम्तिंग मेरा का रोमैंटिक तो फिर बिल्लो जो कि टीनेजर को बहुत पसंद था तो मैं हमेशा हर साल एक को टार्गेट करता हूं कि यह जो और इस है अब मुझे इस और्डिंस को टार्गेट करता है जी बिल्कुली मेरी जान तू मेरी शान तू मेरा कलमा तू एमान दू मेरी जुस्त जू मेरी आरजू हर जर्रे में बस तू ही तू दूआ नहीं तुझ को मैने याद कर लिया है बस तेरा नाम हर वक्त सब की जुबां पे और दो लिए अलि अलियु해 VS अलियुन घुर्कॉन करना लिक्सान नमय में पॉन्दू में भी रेज़刃 गस्पी है कर दोते हैं की रिण्धार है? बश्री ताभी है ताभית पर ऊन्धा पॉन्दभि छे ऐरी हुएर। और मीनु बक्षी सिंगर ने मेरे साथ वो गाना काया है और अफ्टर डीजे वाले आप ही दो हफते बाद ये अली अली है और अली अली का मतलब है कि एक सूफी सौंग जिस पर आप जूम सकते हैं और आप अबादत कर सकते हैं सो जो एक आदमी मौलाना या मस्ताना होके जब आदमी जूमता है तो ये वह रगा और आज बहुत बड़ा दिन है मेरे रिसंटली मैं यूसे में गया था तो मैंने जुड़ा था इसमाइली फांड़ेशन से ये एक कम्यूनिटी है जिनके जो सेंट है उनका नाम है आगा खान जी उनका आज बड़े है 13 दिसंबर तो जब मैंने यूसे में इनके शोज करे थे ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं यूसे में उसके बाद मैंने डिसाइड कि जो लोग इतना अच्छा काम कर रहे हैं तो ये गाना उनको एक ट्रिब्यूट करता हूं आगा खान जी काज बड़े है सब्सक्राइड के वह हो गए हैं सो मैंने सोच जा था कि तीना तारीकों जब यह अच्छा दिन है तो मैं यह गाना लॉंच करूंगा सब्सक्राइड तो साल पहले मैंने यह फैंसला कि गया था कि गाना में इस तारीक को रिलीज करोगा जिसन following नहीं लाप था कि जनुए फ़ यह अब प्रॉंच करि à mizzi直接 सब्सक्राइड को पिखा है दो आपको तो ब्रॉंच को ठीड हरुआ है यह कहँँ प्रॉमम करते है कि प्रॉला मता थे जिसरह अज़्प ईजिट पर बहुत यंगा जारा रसीम जी सो कई बार होता है कि थोड़ा टाइम लगता और इंटरेक्ट करने के लिए डेफिनेटली वो जो उनके साथ हाथसा हुआ वो बहुत गलत है और आम शूर के जो मैं चाहता हूं कि आगे आगे से लोग जो भी यह मेरी इंट्रूरू सुन रहे हैं थोड़ा जैसे मैं मैं चेश्मा बहन नहीं चुरू कर दिया कई बार मैं सुबह सुबह उठता हूं असुबह लेता हूं तो 7 o'clock जैसे मैं लेंड करता तो मेरा शेकल तोबड़ा पुरा खराब होगा होता है नेचरली बात है आप थक होंगे फैंस आते हैं वो उनको लेना दिनाने क कि आप अच्छे दिख रहे हो गलत दिख रहे हो उनको आपकी अवाज पसंद हो बोल दें पाजी पाजी फोटो करने हैं तो फिर मैंने पांस साथ साल मुझे हो गया है विजाए उनको मना करने के लिए वो सुद्रेंगे तो है नहीं आफ्टर और हम भी अपने फैंस की बत पूरनाने चाहिए और उनको अनकोफिटेबल नहीं होना चाहिए तो यह मेरी सबसे को जाहिए यह तो कमाल ही हो गया है आप मैं हमेशा क्रिकेटर्स का बहुत जादा बड़ा फैन नहीं रहा हूं लेकिं रिसेंटली मैंने नोट कर रहा है कि अगर अभी जो मुझे लगता जाइध भनसाल हुए बांता साल देट करा और आध में उन्हें उन्हें चादी करी तो यह भी अपने अनुश्का और विलाट कोणी और बहुत बहुत अच्छी होगी कि इतने खुबसरों चेहरे नशादी करें सो बेस्ट विश्ट भाई लब्यूंग आप क्या विश्टा में लिए अरियली गाता है तो विराट एंड अनुश्का मेरी तरफ से आपके लिए इह सूफी सेँगे इबादत वाला सूग है मेरी जान तू मेरी शान तू मेरा कल्मा तू इमान तू मेरी आर्ज़ू मेरी जुस्त चू हर जर्र में बस तू ही तू साथ में भड़ो और ऐली यली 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 यली-यली-यली Earn अफक। अफ़ απनी प्रिजेक्टो रिस ली मेरी तेम ना पुरी ती विकाद 18 साल से मैं आमरी खान साब का था हूँ थोड़ा बाओ 기साद मेरी दोस्ती भी है जान पेचान भी है क्योंकि 99 में मेरा जो पहला वर्ल्ड टूर हुआ था वो आमिर खान साथ ही हुआ था और पहली बार मैंने युएस से उनके साथ घूमा एज़े सिंगर उनसे पहले मैं दिलेव पाजी के साथ एस गिटारिश्ट मैं परफॉर्म कर चुका था लेकिन एस सिंकर मेरा गाना साव में लगया अगर रिलिज हुआ था तो पहली बार मैं आमिर भाई के साथ वर्ल्ड टूर पे गया था जिसमें यूके में शोज हुए थे मारे लंडन में यूस से में 16 शोज हुए थे और तब एक दिन तो जुरूर ऐसा आएगा कि आमिर भाई खुद मुझे बोलेंगे यार में साथ गाना गाओ तो मैंने 18 साल उनका वेट करा एंड फाइनली यह जो सिक्र सुपरस्टार है इस पर मुझे सेक्सी बिले गाना मिला जिसमें उनका जो स्टाइल है वो भी पूरा चश्म जो नहीं सोनु के सुनु के टीट्टू की स्वीटी तो लव रंचन जो मेरे दोस्त आए उनके पहली फिल्म जो थी प्यार का पंचन नामा उसमें मेरे दो गाने थे इन सेक्ट में उन्होंने पुराना वारे गाने यूज चला थर्ड में वो फिर यह फिल्म बना रहें सेम कास्ट लेके and I'm sure कि फिल्म सुपर हिट होने वाली इसका इडल सुंग मैंने काया हाँ मुजिक टैटर बहुत है and I'm sure कि जितने भी आजकर तो न्यू कमर्स आ रहे हैं बहुत ही टेलेंड़ आ सो इसलिए मैंने जो मेरी कंपणी है जी गाना अली अली जो है इससे पहले मैंने दिलेपाजी के साथ गाना रिलीज कर रहा था तो मुजिक कंपणी का नाम है Music and Sound जिस पर हम Newcomers को भी बहुत चांस दे रहे हैं मेरा रिसनली शो मैंने शुरू कर रहा है जिसका नाम है Old is Gold जहाँ बहुत सारे मैं न्यू टैरेंट को आगे लेके आ रहा हूँ और बहुत सारे नए बच्चे हैं जैसे रिसनली मैंने तनु श्रीबास तकर आप यूट्यूब पे जाएंगे उन्हें बैयाना धुरू लता जी का गाना बहुत च्छे स्टायर में गाया जैसे आप कोक स्टूडियो देखते हैं जैसे आप बड़े बड़े शोज देखते हैं मिक्स्टेप देखते हैं उस्सी तरीका का ये शो हमारा है Old is Gold जहां पे हम सिर्फ पुराने गाने गाएंगे मैं भी गाऊंगा दिले पाजी भी गाएंगे हंस पाजी भी गाएंगे ल झाल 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 झाल